हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंट्स आई होब कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिप्रेशन वेल इनफ यानि बहुत अच्छे से चल रहे होगे तो आज की वीडियो होने वाली ये बहुत खास उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जिनके मन में ये क्यूरियोसिटी थी कि S.A.C. G.D. कॉंस्टेबल की जो रिक्रूट्मेंट आ रही है उसका इक्जाम डेट कब आएगा किस किस पोस्ट पर वेकेंसी आई है किन डिपार्टमेंट के अंडर है कि मतलब कम्प्लीट डीटेल पर में हम लोग डिसकाशन करेंगे तो अगर आप भी थोड़े से इंट्रेस्टेड हो इसकी जॉब रिकूट्मेंट को लेके वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखन तो चलिए फ्रेंट्स ज्यादा टाइम वेश्ट नहीं करते हैं हम लोग फटा फट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो आपके मान में तो ये क्यूरियोसिटी होगी कि कितनी पोस्ट पर आ रही बहुत सारे लोग एक्साइटेड है कि जीडि की अपकमिंग वेकेंसी है उसमें काफी अच्छी सीट्स आने वाली है तो मान के चलो फ्रेंड्स की 40,000 के अप्रॉक सीट्स आपके आएगी ओफिशली अनॉंस कर दिया गया है रही बात के आपको फ़ॉर्म अप्लाई होना कब से स्टार्ट होगा तो यूर्फॉर्म बिल स्टार्ट फर्म 24 नवंबर 2023 और लास्ट डेट टू अप्लाई रहेगा 28 दिसंबर 2023 अब आप सोच रहे होगे कि फॉर्म अप्लाई करने में क्या फिल लगेगा मैं बता देती हूं आपको जेनरल OBS यान EWS से लिया जाएगा 100 उपीज वही पर अगर आप SCST कैंडिटेट हो या फिर फीमेल कैंडिटेट हो आपसे कोई चार्जिज नहीं लिये जाएंगे एज लिमिट की अगर बात करू तो योर एज विल बे कैलकुलेटेड एज उन 1 जनवरी 2023 मीनिमम 18 एन मैक्सिमम 23 येर्स रिलाक्सेशन भी मिलता है OBS को 3 येर्स का NACST को मिल जाएगा 5 येर्स का रिलाक्सेशन So age limit भी आपके लिए बाधा नहीं बनेगी अब रही बात कि आपके मन में कबसे बहुत सारे बच्चे ऐसा question पूछे दे कमेंट सेक्शन में कि GD का exam कब होगा exam date तो देखो friends exam date भी announce कर दिया गया February से start होगा March 2024 तक आप लोगी screen पढ़ना इसका official notification देख पा रहे होगे चाहो तो आप screenshot भी ले सकते हो तो friends जैसा कि आपने देख लिया होगा कि आपका 20 February से exam start होगा 12 March तक ये paper चलने वाला है तो आपको March नहीं मान के चलना है हम ये मान के चलनेगे कि February 2024 में आपका paper होगा तो आपको अपनी त्यारी की speed ऐसी करनी होगी कि जो February आपका आएगा तब तक आपका पूरा syllabus वगेरा complete होजाए आप अच्छे से revision कर लो क्योंकि आपको अपने लिए एक seat अचीव करना है तो इतना आपको करना परेगा चलिए आगे मैं समझा देती हूँ selection की process क्या रहेगी Your selection will be dependable on major four stages First of all you have to clear the written exam यहाँ पर friends आपका online paper होता है computer based test होगा उसके बाद होती है आपकी physical जिसमें PET and PhD physical efficiency test आती साथ physical standard test होता है उसके बाद medical fit dv यानि document verification उसके बाद आपको आपकी joining later दे दी जाती है तो चलिए हम लोग सबसे पहले देख लेते कि stage 1 का जो selection process है आपका exam की pattern क्या रहेगी Friends आपकी exam में 80 questions होंगे 160 marks के लिए which means कि per questions मिलेंगे आपको 2 marks time मिलता है 60 minute यानि 1 hour का आपका रहेगा paper negative marking 1 by 2 यानि 0.50 का आपको negative marking देखने को मिलेगा subject wise अगर बात करूं ना तो reasoning के 20 questions रहेंगे 40 marks के लिए GK and CM मतलब की general knowledge and current affairs के 20 questions रहेंगे 40 marks के लिए mathematics के 20 questions 40 marks के लिए English और Hindi वो आप पर tip end करेगा आप दोनों में से कौन सा subject चूस करते हो उसके 20 questions रहेंगे 40 marks के लिए so I hope की exam pattern आपको clearly आप समझ गये होंगे तो चलिए आप physical की criteria describe कर देते हूं physical में first of all होगा physical standard test जिसमें आपका physical जो सारीडिक map परेक्षन होता है न वो होता है सबसे पहले आपका height measurement होता है male candidate ST के लिए minimum 162.5 cm रहेगा others के लिए 170 cm female के लिए ST candidates का minimum 150 cm और आदर्स के लिए 157 cm chest की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ male candidates के लिए यहाँ पर calculations होते है तो ST candidates के लिए 76 to 81 cm और आदर्स के लिए 80 to 85 cm which means की 5 cm का यहाँ पर expansion खोजा जाता है आपके chest में और उसके बात running होती है तो male candidates के लिए होती है 5 km की running जो की complete करना होता है 24 minutes में females के लिए यह running होती है 1.6 km की और इसको complete करना होता है 8.5 minutes में So physical की criteria भी आपने समझ लिया तो चलिए आप बता देती हूं किन-किन departments के अंदर मतलब defense में बहुत सारे department होते हैं तो किन-किन के अंदर आपको जी-डी के तुरू vacancy आती है चलिए मैं सब आपको समझा देती हूं First है आपका B.S.F Border Security Force, Second CRPF, Third A.S.M. Rifles है Fourth है आपका ITBP, Fifth आपका SSB, फिर है आपका NCB, SSF और CISF तो friends यह 8 departments के अंदर vacancy आई है आपकी तो आप मैं बता देती हूं department wise आपको क्या salary मिलने वाला है तो आपको NCB की post के लिए 18,000 starting में और after personal allowances per year की जो increment होती है उसके बाद 56,900 रुपीज आपकी salary हो जाती है वही अगर आप other department के अंदर जाते हो न तो आपकी starting होती है 21,700 रुपीज से after per year increment आपकी salary हो जाती है 69,100 रुपीज So I hope कि मैंने जो भी कुछ आपको detail बताए हैं SAC GD के upcoming recruitment 2023-24 की regarding आप लोग उसको अच्छी से समझ पाए होंगे, relate कर पा रहे होंगे और अगर कहीं पे भी समझने में थोड़ी से भी दिक्कात आई हो, comment section में आके आप पूछ सकते हो otherwise मेरे telegram channel, facebook page and instagram सबका link आपको मिल जाएगा description box में वहाँ पर भी चाहो तो आप मुझे follow कर सकते हो, अपनी queries को पूछ सकते हो और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो friends तो भर भर के like जरूर करना, अपने friends के साथ भी इस informative वीडियो को share कर देना और मेरे चैनल को subscribe करके notification bell को आप all पे set करना, ताकि मेरी सारी friends वीडियो सबसे पहले आप सभी तक पहुँच पाए तो मीलूंगे आप से फिर से किसी government job की update के साथ, till then stay tuned, bye bye, take care